हाँ तो मेरे प्यारे लॉलीपॉप, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं class 10th science का चैप्टर 12 जिसका नाम है vidyut dhara के chumbakiya prabhav. हालांकि इस चैप्टर को हम समाप्त कर दिए हुए हैं, तो इस video में हम क्या करने वाले हैं, क्या करने वाले भाई, प्रश्न को हम सॉल्व करने वाले हैं, पेज के प्रश्न को, ठीक है। इस प्रश्न में देख सकते हैं टोटल एक प्रश्न दिए गए हैं और इस प्रश्न में टोटल देख सकते हैं यहाँ पे तीन प्रश्न दिए गए हैं, मतलब टोटल हुआ चार प्रश्न। तो चारों प्रश्न को हम रापची के स्टाइल में समझने का पूरा प्रयास करेंगे। तो आइए एक एक क्वेश्चन लेते हैं और कंसेप्ट के साथ क्लियर करते हैं। इससे पीछे जितने भी सारे चैप्टर हैं उन सभी को समाप्त कर दिए हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, वहां से जाकर के आंखों को मार लेना, अरे मतलब ताक झांक कर लेना, समझा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या कहता है जरा ध्यान से देखिए। ये कहता है कि चुंबक के निकट लाने पर दिक् सूचक की सुई विक्षेपित क्यों हो जाती है। कहने का मतलब कि चुंबक के निकट अगर दिक् सूचक, दिक् सूचक बोले तो कंपास है ना, तो कंपास को अगर हम निकट लाते हैं तो वो विक्षेपित क्यों हो जाती है, यानी उसकी सुई, दिक् सूचक की जो सुई होती है बोले तो कंपास की सुई, वो विक्षेपित यानी हिल क्यों जाती है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। विक्षेपित का मतलब हिल जाना, डगमगा जाना, ढिचिक ढिचिक, ठीक है। उत्तर, उत्तर दिया गया है कि दिक् सूचक भी एक छोटा चुंबक है, दिक् सूचक भी क्या है, एक छोटा चुंबक है, है ना, तथा दो चुंबक के ध्रुवों के बीच आकर्षण एवं प्रतिकर्षण बल कार्य करता है। जैसा कि जानते हैं कि अगर दो चुंबक है, अगर सजातीय ध्रुव और विजातीय ध्रुव, अगर सजातीय ध्रुव क्या होता है, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करता है और विजातीय ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करता है। कहने का मतलब ये समझिए कि अगर चुंबक का नॉर्थ पोल और साउथ पोल जो होता है, यहाँ समझा देते हैं ये आकर्षण और प्रतिकर्षण क्या होता है दो चुंबक के बीच। जैसे कि ये दो चुंब, हमारे पास ये चुंबक है, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल है, समझो ऐसे समझो। तो अगर दूसरा चुंबक एक और है, उसका भी नॉर्थ पोल और साउथ पोल है, तो ध्यान से देखिए कि अगर नॉर्थ को नॉर्थ से जे सटाने का कोशिश करेंगे ना, तो एक दूसरे को ये क्या फेंकेगा, मतलब कि नहीं चिपकेगा ये, है ना, उसको क्या कर देगा, विकर्षित कर देगा, समझ रहे हैं ना, यानी प्रतिकर्षित, विकर्षित कर रहे, प्रतिकर्षित कर देगा। और साउथ साउथ को चिपकाएंगे तो बिजली कट जाएगा, है ना, इसलिए इसको ठीक करते हैं थोड़ा सा, हाँ ठीक हो, देखिए, हाँ तो साउथ साउथ को, है ना, कहने का मतलब एस ध्रुव और एस ध्रुव को चिपकाएंगे तो ये भी क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा, क्योंकि समान है, समान यानी सजातीय ध्रुव एक दूसरे को प्रतिकर्षित करता है और विजातीय ध्रुव मतलब जैसे कि नॉर्थ है, है तरीके मार मार के खराब कर देंगे यार, है सही रहा, हद है यार, आंख मारता है लाइटो आजकल आंख मारता है। <laughs> समझ रहे हैं? हाँ क्या बताने वाले थे? हाँ ये बताने वाले थे कि अगर नॉर्थ साउथ ये दोनों आपस में चिपकाएंगे तो चिपक जाएगा, आकर्षण करेगा, या साउथ नॉर्थ ये दोनों आपस में क्या करेगा, आकर्षण करेगा, लेकिन साउथ साउथ प्रतिकर्षण प्रतिकर्षण करेगा और नॉर्थ नॉर्थ प्रतिकर्षण करेगा, ठीक है, ओके। तो ये आपने समझ लिया, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ यही समझाना था कि तथा दो चुंबक के ध्रुवों के बीच आकर्षण एवं प्रतिकर्षण के बल कार्य करते हैं, तो इस कारण दिक् सूचक की सुई चुंबक के निकट लाने पर वो क्या हो जाता है, विक्षेपित हो जाता है, यानी हिल जाता है। तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। इस क्वेश्चन में थोड़ा ज़्यादा समय ले लिए, जनबे करते हैं, लाइटवा आंख मार रहा था, है ना। चल भाई आगे, अगला क्वेश्चन है, किसी छड़ चुंबक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं खींचिए। ये आप देख रहे हैं, ये खींचा हुआ है, ये छड़ चुंबक है हमारे पास है, इधर साउथ है इधर नॉर्थ है, है ना। ये छड़ चुंबक है और इसके चारों तरफ क्या है भाई, चुंबकीय रेखा खींचा गया है। क्या चुंबकीय रेखा खींचा गया है। तो आप लोग खींच लेना, प्रैक्टिस करना बन जाएगा। ओके, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। आगे बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न क्या कहता है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुणों की सूची बनाइए। चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुणों की सूची बनाइए, कहने का मतलब जो चुंबकीय क्षेत्र रेखा होता है उसके अंदर क्वालिटी क्या है, क्या गुण है, है ना, वो कैसे वर्क करता है। तो यहाँ देखिए उत्तर, उत्तर मैंने लिखा पहला में कि ये रेखाएं उत्तरी ध्रुव से शुरू होता है, जैसा कि हमने चैप्टर पढ़ाया था उसमें भी बता दिया था कि ये रेखाएं उत्तरी ध्रुव से शुरू होता है और दक्षिणी ध्रुव पर समाप्त होता है, ठीक है। जैसे कि ये चुंबक है, क्या है, ये चुंबक है। अब ये हमारे पास, एक मिनट, ये हमारे पास चलो साउथ पोल, ये नॉर्थ पोल है। तो ये क्या कहता है, ये रेखा उत्तरी ध्रुव से शुरू होकर के और दक्षिणी ध्रुव में समाप्त हो जाता है, मतलब उत्तरी ध्रुव से शुरू हो जाएगा, है कि नहीं, उत्तरी ध्रुव से शुरू हो जाएगा और दक्षिणी ध्रुव में समाप्त हो जाएगा, ऐसे चलता है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना, वो भी चुंबक के बाहर। लेकिन अगर चुंबक के अंदर कहे तो चुंबकीय रेखा क्या होता है भाई, साउथ से नॉर्थ की तरफ जाता है, इस बात को ध्यान रखना, चुंबक के अंदर, ठीक है। तो ये आपने समझ लिया कि ये रेखाएं उत्तरी ध्रुव से शुरू होता है और दक्षिणी ध्रुव पर समाप्त हो जाता है, लेकिन चुंबक के अंदर दक्षिणी ध्रुव से शुरू होता है, समझ रहे हैं ना, ओ सॉरी, हाँ, दक्षिणी ध्रुव से शुरू होता है, नॉर्थ ध्रुव पे खत्म हो जाता है। ओके, ये आपने समझ लिया। तो दक्षिणी ध्रुव पर समाप्त हो जाता है। ये रेखाएं एक बंद वक्र होता है, मतलब बंद वक्र यहाँ पे हम दिखा देते हैं आपको, जैसे देखो ये बंद वक्र है, कहीं से खुला नहीं रहेगा आपको, ठीक है। ये आपने समझ लिया। दूसरा पॉइंट, ये रेखाएं कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती है, कभी काटेगा ही नहीं, देख लो यहाँ पे, है ना, ये रेखाएं एक दूसरे को कभी भी कहीं पर काटेगा नहीं, इसमें देखो कहीं पे काट रहा है, नहीं काटेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सब चैप्टर में भी पढ़ा दिए थे। तीसरा पॉइंट, जहां चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं अपेक्षाकृत अधिक निकट होती है वहां चुंबकीय बल की प्रबलता अधिक होती है, इस बात को ध्यान रखना। मतलब रेखा जो होती है, चुंबकीय रेखा जितना घना होगा चुंबकीय क्षेत्र उतना ही मजबूत होगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। तो ये भी आपने प्रश्न समझ लिया। तीसरा प्रश्न को जरा देखिए। तीसरा प्रश्न क्या कहता है? तीसरा प्रश्न कहता है कि दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद क्यों नहीं करती है? मतलब दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को आपस में काटता क्यों नहीं है? उत्तर मैंने लिख दिया कि यदि दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेगी तब उस बिंदु पर दिक्सूचक को रखने पर उसकी सुई जो है दो दिशाओं की ओर संकेत करेगी। चूंकि किसी एक बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दो दिशाएं असंभव होती है, क्षेत्र रेखाएं प्रतिच्छेद नहीं कर सकती है, इसलिए ठीक है, ये आपने देख लिया। तो चार प्रश्न आपने देखा इस video में। मिलेंगे अगली video में, तब तक के लिए बाय।